तो जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने मोटू और निंग रोंग रोंग को देखा, जो सपने के अंदर थे और सपने के अंदर उन्हें ये मालूम हो गया था कि ये सब एक इल्यूजन है। जैसे ही उन्हें ये पता चला था, वैसे ही उनके नीचे की ज़मीन फट गई थी और वो चारों नीचे गिरने लगे थे। लेकिन मोटू अपने पंखों का यूज़ करके जियांग को बचाता है और ऑस्कर खुद घायल होकर निंग रोंग रोंग को बचाता है। वो दोनों नीचे की ज़मीन पर आकर आसपास का नज़ारा देखने लगते हैं और आसपास हर जगह भूकंप सा आ रहा होता है और ये जगह कोलैप्स होने वाली होती है। दोनों अब समझ जाते हैं कि उन्हें जल्द से जल्द इस जगह से अब निकलना होगा और वो दोनों ही आगे बढ़ने लगते हैं। लेकिन जियांग मोटू को और ऑस्कर निंग रोंग रोंग को रोकने लगते हैं और कहते हैं कि तुम मुझे छोड़कर मत जाओ। निंग रोंग रोंग ऑस्कर से कहती है कि वो सिर्फ़ तुम ही हो, जिसे मैं हमेशा प्यार करूँगी। लेकिन अभी इस वक्त मुझे जाना होगा। मोटू भी जियांग से कहता है कि रियल लाइफ के अंदर हम ज़रूर एक होंगे, लेकिन अभी मुझे तुम्हारा साथ यहाँ छोड़ना होगा। ये मेरी एक जंग है जिसे मुझे ही लड़ना होगा और इसे जल्द से जल्द खत्म करना होगा। मोटू और निंग रोंग रोंग अब ऊपर की तरफ़ देखते हैं और एक दूसरे की आँखों में आँखें डालकर यहाँ से निकलने का डिसाइड करते हैं। आसमान में एक चीज़ थी और मोटू उड़कर उसके पास जाने लगता है और निंग रोंग रोंग उसकी पावर को बूस्ट करने की कोशिश करती है, लेकिन तभी वहाँ एक फ़िश निंग रोंग रोंग पर अटैक करने आ जाती है। निंग रोंग रोंग उससे बचने की कोशिश करती है, लेकिन उसे बहुत स्ट्रगल करना पड़ रहा था। लेकिन तभी वहाँ मोटू आकर अपनी आग से फ़िश को हटा देता है, लेकिन वो फ़िश मोटू पर काउंटर अटैक करती है और मोटू पर एनर्जी छोड़ती है, जिससे घायल होकर मोटू दूर जाकर गिरता है। वो अब फिर से नॉर्मल रियलिटी में आ जाते हैं और पता चलता है कि ये फ़िश असल में मास्टर की एक पावर है। मास्टर उनको घायल हुआ देखकर कहते हैं कि लगता है तुम्हारी जर्नी अब यहाँ खत्म हो जाएगी। वो आसपास से एनर्जी कलेक्ट करने लगते हैं और और वहाँ खड़ी जियांग ये देखकर मोटू के लिए डर जाती है। ऑस्कर भी निंग रोंग रोंग की चिंता करने लगता है। अब मोटू जो हार नहीं मान सकता था, वो खड़ा होता है और निंग रोंग रोंग से कहता है कि मुझे अपनी फिनिक्स पावर पूरी तरह से एक्टिवेट करनी होगी। ऐसा करने के बाद ही मैं इससे जीत पाऊँगा। निंग रोंग रोंग समझ जाती है कि उसे अब क्या करना है, इसलिए वो मोटू को चिंता ना करने को कहकर उसे जाने देती है। और अब निंग रोंग रोंग फ़र्स्ट स्पिरिट रिंग का यूज़ करके पहले मोटू की स्ट्रेंथ बढ़ाती है और फिर सेकंड स्पिरिट रिंग का यूज़ करके वो मोटू की स्पीड इंक्रीज करती है। थर्ड स्पिरिट रिंग का यूज़ करके वो मोटू की सोल पावर को बूस्ट करती है और फिर फोर्थ स्पिरिट रिंग का यूज़ करके वो मोटू की डिफेंस पावर को बढ़ाती है। वहीं साथ साथ में मास्टर अपनी एनर्जी को कलेक्ट कर रहे थे और वो निंग रोंग रोंग को ऐसा करते देख निंग रोंग रोंग पर अटैक कर देते हैं। लेकिन अटैक खाने के बाद भी वो अपनी फिफ्थ स्पिरिट रिंग जिससे अटैक बूस्ट होता है और सिक्स स्पिरिट रिंग का यूज़ कर देती है और फिर अटैक खाने की वजह से वो नीचे गिर जाती है। लेकिन अब भी वो हार नहीं मानती और सेवन स्पिरिट रिंग का यूज़ करके जियोबाई की ट्रू फॉर्म का यूज़ करती है और इससे उसका पगोड़ा फ्लावर बहुत बड़ा हो जाता है। और मोटू को अब इस सबसे इतनी ज़्यादा एनर्जी मिल जाती है कि वो अब अपनी फिनिक्स की ट्रू फॉर्म को अचीव कर लेता है। मोटू अब बहुत ज़्यादा खतरनाक दिखाई दे रहा था और मोटू बहुत गुस्से में अब मास्टर पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहा था।
मोटू और मास्टर की एनर्जी अब आपस में टकराती है और उनके टकराव से एक बहुत बड़ा विस्फोट होता है, जिससे हर तरफ़ आग ही आग हो जाती है। लेकिन इस विस्फोट से भी मास्टर को कुछ नहीं होता और मोटू बहुत ज़्यादा घायल होकर नीचे गिर पड़ता है। ये देखकर निंग डोंग रोंग अंदर से टूट जाती है और बहुत उदास हो जाती है। जियांग भी ये देखकर रोने सी लगती है। लेकिन तभी फिर हम मोटू को देखते हैं जो एकदम स्पीड का यूज़ करके मास्टर के पीछे चला जाता है और फिर उनको पकड़कर अपनी फिनिक्स की ट्रू फॉर्म का यूज़ करके सीधे आसमान में उड़ता है और फिर वो उन पर फिनिक्स पियर्सिंग स्ट्राइक का यूज़ कर देता है। अब आसमान में बहुत धुआँ हो जाता है और आसमान से काफ़ी सारी आवाज़ें आने लगती हैं और ऐसा लगता है मानो हर अटैक मास्टर को बहुत ज़ोर से लग रहा हो। और फिर हम धुएँ के अंदर फिनिक्स की ट्रू फॉर्म को देखते हैं, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा डरावनी और खतरनाक लग रही थी। वहीं बोज आएक्सी ये सब देख रही थी। वो खुश होती है और कहती है कि अच्छा हुआ मोटू और निंग डोंग डोंग ने अपने इल्यूजन को जल्द से जल्द तोड़ दिया। इल्यूजन में उनको पेन ना देकर प्यार दिया गया था और प्यार नफरत से ज़्यादा ताकतवर हथियार होता है और इल्यूजन मास्टर ने उनके प्यार को ही हथियार के रूप में चुना था। लेकिन इन दोनों ने अपने प्यार को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया और इल्यूजन को तोड़ दिया। उन्होंने इल्यूजन को तोड़ने के बाद भी मास्टर से फ़िज़िकल स्ट्रेंथ में भी अच्छे से लड़ाई की और अपनी जीत हासिल की। और फिर हम मोटू और जियांग को देखते हैं और वो दोनों ही काफ़ी ज़्यादा घायल हो गए थे। वो दोनों अब एक दूसरे को संभालते हुए वापस अपने दोस्तों के पास आते हैं और अब फिर वहाँ मास्टर आते हैं और उन्हें बताते हैं कि इन्होंने अपना एग्ज़ाम पास कर लिया है। अब निंग रोंग रोंग का स्कोर बताया जाता है कि उसने गॉड ऑफ़ ओशन का फिफ्थ एग्ज़ाम पास कर लिया है और अब उसकी सोल पावर 77 लेवल की हो गई है। मोटू ने भी अपना फिफ्थ एग्ज़ाम पास कर लिया है और उसकी सोल पावर अब 78 लेवल की हो गई है। ये देखकर सब बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और मोटू मिस्टर ताई से आकर गले मिलता है और फिर वो तांग शैंग से भी मिलता है। निंग रोंग रोंग कैट गर्ल से गले मिलती है और दोनों बहुत ज़्यादा खुश होते हैं क्योंकि उन्होंने इतने स्ट्रगल के बाद हारते हारते ये चैलेंज फाइनली पूरा कर ही लिया था, जिसके फिर ये पार्ट यहीं खत्म हो जाता है।